नमस्कार दर्शकों, मैं अजीत भारती और आप देख रहे हैं OpIndia. मेरे साथ बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के आयुर्वेद आयुर्वेद विभाग के डीन हैं यहाँ पे और पिछले कुछ दिनों में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एक भूत विद्या करके खबरों में ये चलाया जा रहा है, जैसे कि भूत प्रेत झाड़ फूंक वाली कुछ बात हो रही है, उसके बारे में कहा जा रहा है कि भूत विद्या के नाम से शुरू किया जा रहा है कोर्स यहाँ पे BHU के अंदर आयुर्वेद फैकल्टी के अंदर। तो उसी पे हम लोग बात करेंगे प्रोफेसर यामिनी भूषण त्रिपाठी जी से। तो सर सबसे पहले तो आ, क्या आप तक इस तरह की खबरें पहुँची हैं जिसमें ये जो मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है, भ्रम फैलाया जा रहा है?
अरे ऐसा है कि हमको तो कम से कम पचासों लोगों ने कांटेक्ट किया और हमने जो अपना हमारा बाइट जो जैसे एबीपी न्यूज़ पे चल रहा है तमाम न्यूज़ चैनल पे, उसको आप देखें तो आपको सत्यता की जानकारी होगी।
जी।
लेकिन मुझे लगता है कि जब स्टोरी बनाते हैं टीवी वाले तो वो आई कैचिंग करने के लिए वो भूत वूत दिखा दे रहे हैं।
जी। जी जी जी।
लेकिन मेरा एक मानना यह है कि भूत विद्या जो है, this is a proper noun in Ayurveda.
Hmm hmm hmm.
This is nothing to do with the भूत और द घोस्ट।
हम्म।
तो आपको हम बताना चाहेंगे,
जो भूत का कॉन्सेप्ट है समाज में उससे कोई लेना देना नहीं है इसका।
कोई लेना देना नहीं है। अब आपको हम बताते हैं भूत विद्या है क्या।
हाँ। जी जी।
पहले अष्टांग आयुर्वेद समझ ले। आयुर्वेद जो है अथर्ववेद का उपवेद है और ज्ञान पूरा वेदों से ही आया है।
जी।
चार वेद है अपने, उसमें चौथा अथर्ववेद है, उससे आयुर्वेद निकला।
जी जी। जी।
तो आयुर्वेद में आ, आ, आठ अंग हैं, इसलिए अष्टांग आयुर्वेद कहा।
जी।
तो पांच डिपार्टमेंट्स को तो हमारी रेगुलेटरी बॉडीज जो सीसीआईएम है उसको ध्यान किए, उसको पंद्रह विभागों में विभाजित करके विकसित कर लिया।
हम्म हम्म।
लेकिन तीन विभाग रह गया था, वो था भूत विद्या, रसायन विज्ञान और वाजीकरण।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
ये तीनों ब्रांच जो थी वो अंडर डेवलप्ड रह गई। तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय ने पहली बार तीन नई यूनिट्स क्रिएट की।
हम्म हम्म।
जैसे तीन डिपार्टमेंट्स होता है, पहले यूनिट होता है, फिर विकास होके वो डिपार्टमेंट में कन्वर्ट हो सकता है।
जी। जी जी। जी।
तो हम लोगों ने डिपार्टमेंट क्रिएट किया ये <clears throat> जून में, जून महीने में डिपार्टमेंट यूनिट्स क्रिएट की गई। और इस यूनिट का दायित्व जो था शिक्षा, चिकित्सा और इसके अलावा जो है शोध,
हम्म हम्म। जी।
Research, research, teaching and hospital services.
hmm hmm.
अच्छा, चूंकि ये डिपार्टमेंट नए नए बने हैं तो अभी कोई टीचर तो है नहीं, तो हम लोग इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच में हम लोग इसको इसकी पढ़ाई करेंगे।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
और इसमें जो इंटेक है दस विद्यार्थियों का एडमिशन होगा तीनों कोर्स में, दस दस विद्यार्थियों का।
हम्म हम्म। जी जी। जी।
और ये स्पेशल कोर्स है, they have to pay fee for this.
हम्म हम्म। Hmm हुँ, हुँ।
और और जो they should be a medical graduate, उनको मेडिकल की शिक्षा होनी चाहिए, या आयुर्वेद के हों मेडिकल ग्रेजुएट, या एलोपैथी के हों, या आयुष के जो छह सात सिस्टम्स हैं किसी भी सिस्टम के हों, तो उनको हम लोग छह महीने की ये शिक्षा देंगे।
हुँ, हुँ। जी। जी, जी।
अब आप पूछेंगे कि भूत विज्ञान में क्या होता है, तो पहले रसायन समझ लें।
जी, जी।
रसायन is a Regenerative therapy, जो हम लोग 100 साल की उम्र मानते हैं और वेदों में 116 साल की उम्र मानते हैं, तो जिंदा रहना ही इंपॉर्टेंट नहीं है।
ji. हुँ, हुँ। जी, जी।
कोई भी फिजियोलॉजिकल एक्शन आपका वीक नहीं होना चाहिए, 100 साल तक काम करना चाहिए।
जी। जी, जी।
इसके लिए रसायन चिकित्सा है, रिजुनवेट होते रहिए।
जी। जी, जी।
कई लोग इसको कंफ्यूज हो जाते हैं कि जरा व्याधि मॉडर्न में जेरियाट्रिक्स है। सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो यह है कि इस देश में एलोपैथी की नकल करते करते हम लोग अपने मूल रूप को भूल गए।
हुँ, हुँ। त्याग दिए। जी, जी।
ये ये बहुत दुख की बात है। Being a professor of Banaras University, I am feeling it कि we have lost the faith in our own system.
हुँ, हुँ।
तो हमारे यहाँ जैसे रसायन विज्ञान कहा तो लोगों ने उसको जरा व्याधि कह दिया। अरे भाई, जरा व्याधि तो जो बुढ़े लोगों की चिकित्सा के लिए है, लेकिन किसी बच्चे को बुढ़ा ना होने दिया जाए, वो एकदम एक्टिव है, उसकी भी तो चिकित्सा है आयुर्वेद में।
हुँ, हुँ। जी, जी। उसके लिए अलग। हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
आपको बताएं भारती जी कि आयुर्वेद का मूल उद्देश्य क्या है? स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्थ विकास प्रशमनम च, मतलब healthy man should remain healthy and a disease person should be treated.
जी। healthy, ji, ji. जी, जी।
तो अब आप मॉडर्न में तो होता है जब आपको रोगी होता है तो डॉक्टर क्या जाता है, और हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट नहीं है।
कुछ तभी जी, जी, जी।
मेरे यहाँ ये है कि चिकित्सक को रोगी के यहाँ जाना, नॉर्मल व्यक्ति के यहाँ जाना चाहिए कि वो हमेशा स्वस्थ बना रहे।
हुँ, हुँ। स्वस्थ रहे और इसी पे
तो कितनी वसुधैव कुटुंबकम की फीलिंग थी हमारे यहाँ।
जी, इसी पे मतलब मुझे जस्ट आप जो कह रहे हैं उसी से याद आया। मुझे किसी ने बताया था कि आयुर्वेद का जो अप्रोच होता है बॉडी को लेके, वो ये होता है कि व्यक्ति को पता ही ना चले कि उसका देह है।
हाँ,
ये तो पता तब चलेगा ना जब कोई व्याधि हो गई, अंगूठे में दर्द है तो पता चलेगा अंगूठा है। जब मुझे बॉडी का हर एक पार्ट अच्छे से काम कर रहा है, तो मुझे पता ही नहीं चलना चाहिए कि मेरे पास शरीर है भी।
बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक कहा आपने, बिल्कुल यही हमारा उद्देश्य है।
जी, जी, जी।
अब इस उद्देश्य के प्राप्ति के लिए हम लोगों ने पूरा प्रयास किया।
जी, जी।
अब आपको एक बात और बता दें, अब हम लोग तो अभी भूत विद्या पे बाद में चर्चा करेंगे कि वेलनेस का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया।
जी, जी। जी, जी। जी।
सितंबर 2017 में मैं जब अमेरिका से वापस आया डीन के उस पे तो हमने देखा कि अमेरिका में जो वेलनेस के नाम से जो सेंटर्स हैं, वो रिक्रिएशन सेंटर्स हैं।
जी, जी। हुँ, हुँ। जी, जी।
वहाँ पे म्यूज़िक है, गेम है, हर तरह की सुविधा है, कसरत करने के लिए जिम है।
जी, जी।
लेकिन हमने कहा ये वेलनेस आयुर्वेद का वेलनेस नहीं है। तो मैंने वेलनेस सेंटर की स्थापना की आयुर्वेद संकाय में।
नहीं है। हुँ, हुँ।
और उस वेलनेस सेंटर में हमने यही स्वस्थ स्वास्थ्य रक्षण का कॉन्सेप्ट रखा और अपने कलीग्स की ड्यूटी लगाई कि शाम को तीन से पाँच स्वस्थ लोगों की आप ब्लड प्रेशर देखिए, उनका सब बात करिए।
जी, जी।
मेरे आयुर्वेद में कहा गया है ना, दसविध परीक्षा there are ten methods to test whether a man is healthy और सिक।
10 ways. hmm.
तो मैंने कहा इससे देखिए आप नॉर्मल आदमी को।
या
इसके बाद 2018 में हमारे मदान प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने डेढ़ लाख वेलनेस सेंटर की परिकल्पना की पूरे देश में। तो credit goes to Banaras Hindu University कि जो हमारा वेलनेस का कॉन्सेप्ट था सितंबर 17 में ही हमने स्टार्ट कर दिया।
जी, जी। जी, जी, जी। जी, जी।
इसी प्रकार से आप समझ लें कि <clears throat> ये जो हम कोर्स शुरू कर रहे हैं, इतना हाय तौबा मचा हुआ है पूरे देश, पूरे विश्व में, खाली गलत कॉन्सेप्ट होने के कारण, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आयुर्वेद के लिए और देश के लिए और, और समाज के लिए इसकी स्थापना बहुत
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। तो सर वही भूत विद्या जो है, उसमें से भूत को समझाइए ताकि लोगों का कन्फ्यूज़न दूर हो कि यहाँ पे भूत क्या है? यहाँ पे भूत, भूत-प्रेत वाला है, ओझा वाला है, क्या है?
अच्छा हाँ ठीक है। पहले तो पहले एक एग्जाम्पल और दे दें, जैसे पंच महाभूत से शरीर बना है, सब कुछ पंच महाभूत से बना है।
जी। जी, जी। पंच तत्व, जी।
अब जब भूत वर्ड को आप पकड़ेंगे तो पंच महाभूत को भी आप समझ जाएँगे भूत है।
जी, जी। जी।
हमारे यहाँ ये भूत संस्कृत का शब्द है। भूत मतलब कि जिसकी सत्ता हो।
जी, जी, जी। भाव से भूत बना होगा मुझे लगता है।
जैसे हाँ, हाँ, जैसे संस्कृत में हम लोग भूत को बता दिया सत्ता हो, जैसे साइंस में कहते हैं a matter which carries a weight and occupies a space is called matter.
जी, जी। space, हाँ सर। हुँ, हुँ।
उसी प्रकार संस्कृत में भूत मतलब कि जिसकी सत्ता हो।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब शरीर कैसे बना है? मन, आत्मा, इंद्रिय, ये जो तीन है और उसके बाद जो है और अ, नहीं, शरीर, आत्मा, इंद्रिय और मन, इन चार से ये आपका बना है पूरी बॉडी।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
अब इन चारों की सत्ता है और चारों पंच महाभूत से बने हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो अब जैसे पाँच महाभूत क्या क्या है बताइए आप? जल, अग्नि, पृथ्वी, वायु और आकाश।
अग्नि, वायु, पृथ्वी, आकाश।
ये सब इसी सबसे अब शरीर बना है, इसी से सजीव और निर्जीव दोनों इससे बना हुआ है।
जी। जी। जी, जी।
तो अब आप समझिए कि आयुर्वेद ने क्या किया कि शारीरिक रूप पे वातज, पित्तज, कफज तीन दोषों को बता दिया और मानसिक रूप से सत्व, रज और तम को बता दिया।
जी, वात, पित्त और कफ। जी, जी।
और इसकी चिकित्सा के लिए उन्होंने काय चिकित्सा विभाग की स्थापना कर दी।
जी।
तो महर्षि चरक ने एक अलग से भूत विज्ञान को क्यों बनाया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
क्योंकि उनको ये लगा कि जब शरीर से आप एकदम ठीक हैं, फिर भी आप अपने को रोगी महसूस कर रहे हैं।
हुँ, हुँ।
बताइए कोई डिप्रेशन का आदमी है तो उसका ब्लड टेस्ट करेंगे तो कुछ आएगा?
जी, जी।
एकदम नॉर्मल आएगा।
कुछ नहीं आया, नहीं सर। जी, जी।
ईसीजी, ईजी, पीटी स्कैन जितने भी मशीनें आई हैं सब कर डाली, लेकिन फिर भी वो रोगी है।
सब बढ़िया आएगा। जी, जी। हुँ, हुँ।
अब कोई आदमी आत्महत्या करने जाता है, उस समय उसके क्या तरंगे चलती हैं, कोई आदमी जा सकता है?
हुँ, हुँ। नहीं।
एकाएक उठेगा, कूद जाएगा।
जी।
तो ये मन के रोग है।
जी।
तो महर्षि चरक ने कहा कि मन के सोलह रोग हैं, नॉट वन.
ओह!
सात रोग सत्व के हैं, छह रोग रज के हैं और तीन रोग तम के हैं।
16 जी। तम के, जी।
टोटल सोलह और सोलहों रोगों की पहचान अलग ढंग से लिखी है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
और सबकी तीन प्रकार की चिकित्सा है।
जी।
दैविक चिकित्सा है, औषध चिकित्सा है, इस प्रकार से तीन प्रकार की चिकित्सा है।
हुँ, हुँ।
और वेदों में क्या लिखा है चिकित्सा के लिए? मणि, मंत्र और औषधि से चिकित्सा की जाएगी।
जी।
मणि, मंत्र और औषध। तो चरक ने औषधि को तो ले लिया आयुर्वेद में और मणि मंत्र छूट गया वेद में।
औषध। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब हमने कहा कि हमारे एक डिपार्टमेंट है भारती जी, सिद्धांत दर्शन, और एक और विभाग है संहिता और संस्कृत।
जी। जी।
तो मैं सोचने लगा कि ये दो विभाग क्यों बना? तो संहिताएँ जो हमारे यहाँ है, बृहत्तरी और लघुत्तरी, छह टेक्स्ट बुक्स, चरक सुश्रुत वाग्भट जो है, जो मूल है, जिसको बृहत्तरी कहते हैं, इन लोगों ने जो आयुर्वेद लिखा, इसी की टीकाएँ चली आ रही हैं, चली आ रही हैं, चली आ रही हैं।
हुँ। हुँ। जी। जी।
तो जो संहिता है, इसके अध्ययन के लिए एक विभाग बना। लेकिन सिद्धांत दर्शन क्यों बनाया कि जो वेद में रह गया है उसका भी अध्ययन करते रहो और आयुर्वेद में उसको परिणित करते रहो, क्योंकि आयुर्वेद एक प्रैक्टिकल विषय है, प्रायोगिक विषय है, और वेद जो है वो फिलोसॉफिकल भी है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
इसलिए हमने कहा कि ये सिद्धांत दर्शन में जो वेदों में परिकल्पना है स्वस्थ रहने की, उसको भी पढ़ना चाहिए।
जी।
तब हमने कहा ये भूत विज्ञान जो है ये उससे लिंक होगा। मतलब मेरा कहने का है कि ये मन की चिकित्सा इसमें होती है और ये मन के वहम को ही आप लोग जो भी कह दीजिए।
जी, जी। जी, जी। तो इसको आप एलोपैथ में जैसे ट्रीटमेंट है, साइकियाट्री है और इस तरह से, तो उससे पैरेलली करके बताइए ता क्योंकि लोगों को ए, मन की बात और इस तरह की चीज़ों में कन्फ्यूज़न हो जाता है।
अब देखिए, पहले तो ये समझ लें कि ये भूत विद्या को अष्टांग हृदय में ग्रह विद्या भी कहा गया है, ग्रह विद्या।
जी।
और एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने एक नया पोर्टल चालू किया है, उसका नाम है नमस्ते पोर्टल।
हुँ, हुँ। जी, जी। जी, जी।
नमस्ते पोर्टल भी अगर कोई आदमी खोलेगा तो उसमें हर संस्कृत के शब्द का अंग्रेज़ी टर्मिनोलॉजी लिखा हुआ है।
हुँ, हुँ। लिखा हुआ है। जी, जी।
उसमें भी भूत विद्या को ग्रह विद्या लिखा और ग्रह विद्या का मतलब जो लिखा कि द ट्रीटमेंट ऑफ़ क्या लिखा था?
हुँ, हुँ। मेंटल डिसऑर्डर्स या इस तरह से कुछ होगा।
ट्रीटमेंट ऑफ़ कोई बात नहीं। हमारा ये कहना था कि जो जो मन के रोग हैं तो मॉडर्न में अगर आप कंपेयर करेंगे, एक तो साइकेट्री हुआ, दूसरा साइकोलॉजिकल काउंसलिंग हुई, और तीसरा जो है स्व साइकोसोमैटिक हुआ।
हुँ, हुँ। जी, जी। जी, जी। जी।
छाछठ प्रतिशत रोग महर्षि चरक ने लिखा है कि प्रज्ञा अपराध से होता है। प्रज्ञा अपराध, प्रज्ञा मतलब बुद्धि बुद्धि के अपराध कॉन्शियसनेस के कारण जो आप गलती करते हैं कॉन्शियसली वो अपराध माना जाता है।
बुद्धि। जी। जी। जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
और मैं इसको आम भाषा में कहता हूँ, आत्मा और मन के द्वंद्व को प्रज्ञा अपराध कहते हैं।
जी, जी।
आप अक्सर सुनोगे लोग कहते हैं कि आत्मा की आवाज़ सुनो, आत्मा हमेशा सच बोलती है।
जी, जी।
ये मन जो है आपको गलत या सही करने के लिए प्रेरित करता है, लाभ हानि के लिए प्रेरित करता है।
जी, जी। हुँ, हुँ।
तो आत्मा और मन के द्वंद्व को ही प्रज्ञा अपराध कहा गया है।
जी, जी।
और छाछठ प्रतिशत रोग प्रज्ञा अपराध से होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि मन की चिकित्सा करेंगे तो छाछठ प्रतिशत शारीरिक रोग भी ठीक हो जाएगा।
हुँ, हुँ। ठीक हो जाएगा। जी, जी।
अब देखिए एक और अब बात आपको भारती जब कहेंगे, हम लोग कहते हैं कि आयुर्वेद जड़ से रोग को ठीक करता है।
हुँ, हुँ।
कहते हैं ना, आयुर्वेद जो है वो चिकित्सा रोग की नहीं शरीर की करता है।
जी, जी। हुँ, हुँ।
इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि जब रोग का कारण आप हटाएँगे तब ना रोग ठीक होगा।
जी, जी। हाँ।
आजकल कैंसर, मोटापा, रक्तचाप, मधुमेह जितनी डिजीजेज हो रही हैं ये सब मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स हैं।
जी, जी। हुँ, हुँ।
लेकिन इसका कॉज कहाँ है? कॉज प्रज्ञा अपराध है।
हुँ, हुँ।
अब आपको पता है कि आपको कोका कोला नहीं पीना है, फिर भी आप पिए जा रहे हैं। आपको पता है कि रात में नहीं जगना है, फिर भी जगे जा रहे हैं।
जी, जी। फिर भी जगह जाए। जी, जी।
जोमेटो से खाना मंगा के खा ले लेते हैं रात में बारह बजे, जबकि कहा गया है कि रात के दस बजे से दो बजे तक कुछ भी नहीं खाना चाहिए और सिर्फ़ सोना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
हमारे यहाँ स्वस्थवृत्त में ये वर्णन किया गया है।
हुँ, हुँ।
जब आप जब जान के अनजान बनेंगे तो रोग तो होगा ही।
जी, जी।
तो इसलिए कहा कि प्रज्ञा अपराध, साइकोसोमैटिक, साइकेट्री, साइकोलॉजी, इस सब की चिकित्सा जो है यहाँ पे। अब देखिए इसमें इसको ग्रह विद्या कहा, तो ये जो हमारे यहाँ जो एस्ट्रोलॉजी है, अब हम थोड़ा सा विचलित हो रहे हैं, ठीक है, आयुर्वेद से अलग चल रहे हैं वेदों में।
जी, जी। जी, जी। जी, जी, जी।
तो जो हमारे यहाँ एस्ट्रो एस्ट्रोलॉजी है उस, उससे भी लोग तमाम रोग को प्रेडिक्ट कर रहे हैं। बहुत से पेपर्स आ गए हैं कि अगर ये ग्रह है तो ये ऑर्गन खराब होगा, ये है तो ये खराब होगा।
जी, जी। हुँ, हुँ।
Now we are trying to do a project on this.
हुँ, हुँ।
हम तो 2000 आदमी पे करके देखना चाहते हैं हमारा वात वात पित्त कफ क्या कह रहा है और ग्रह नक्षत्र क्या कह रहे हैं।
अच्छा, केस स्टडी टाइप का। हुँ, हुँ।
Is it is there any correlation?
hmm. हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन लोग सोचते हैं तो हमको अध्ययन तो करना पड़ेगा ना।
जी, जी, जी।
और घोष तो कुछ होता नहीं, मन का वहम है, तो मन के वहम को ही हमने मन का रोग कह दिया।
वहम, जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
When your behaviour is different, पागलपन आपको सवार हो गया, तो आपकी चिकित्सा साइकेट्री में क्या करते हैं, दवा देते हैं, नींद की गोली देते हैं, नहीं तो जेल में बंद कर देते हैं, रस्सी से बांध देते हैं, यही सब ना करते हैं।
जी, जी। जी, जी। जी, जी।
और, और उसके पहले की जो एक अवस्था है, साइकोलॉजिस्ट क्लिनिकल साइकोलॉजी को आपकी काउंसलिंग करता है, डिप्रेशन से आपको निकालता है।
जी, जी। हुँ, हुँ।
ये कोई कोई जादू नहीं है, विज्ञान है ये।
विज्ञान, जी, जी, जी।
इसको कैसे समझाएं समाज को कि भूत के नाम से आपने घोस्ट कह दिया और इतने बड़ी विद्या को हमारे आपने नकार दिया।
नकार दिया।
ये तो आप ही लोग इसका कुछ निराकरण कर सकते हैं।
नहीं तो वही है, इसी कारण मतलब अ, हमने सोचा कि इतना जब मतलब कुछ लोग तो एजेंडा के साथ ही इसे फैला रहे हैं, क्योंकि BHU पिछले कुछ दिनों में अ, कई कारणों से चर्चा में रहा है। जैसे म संस्कृत विद्या धर्म विज्ञान संकाय को लेके हो और उसके बाद फिर तो अभी क्या है कि मीडिया का मैं समझा रहा हूँ आपको सर कि मीडिया में यही होता है कि किसी एक को पकड़ के अगर आपका एजेंडा सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप किसी भी तरह से उसको घुमा-घुमा के नेगेटिव वे में पोर्ट्रे करते रहते हैं। तो उसी का मुझे लग रहा है कि अ, असर जो है इस पे पड़ा है कि एक कोर्स शुरू हुआ, लोगों ने ना तो वहाँ के जानकार किसी से पूछने की कोशिश की, ना ही समझने की कोशिश की, कम से कम बच्चों से पूछ लेते कि ये है क्या? और आपने जो है एक एजेंडे के तहत मतलब भारत को तो ऐसे भी साँप और सपेरों का देश मान के चलते हैं विदेश वाले, तो BBC में जो छपा है वर्ल्ड और एशिया के उसमें इंटरनेशनल न्यूज़ में छपा है कि भारत में जो है अब ये भूत विद्या घोस्ट के लिए ट्रीटमेंट जो है अ, वो चल और ये वही अ, उनका प्रेजुडिस जो है सर इंडिया को लेके कि इंडिया वाले हमेशा बैकवर्ड हैं और इस तरह की सोच रखते हैं, तो तो देखो अब आयुर्वेद के नाम पे लोग क्या-क्या कर रहे हैं। तो इ इसीलिए हमने सोचा कि आपसे अ, क्लैरिटी ली जाए।
हाँ।
और भी सर अ, अपने डिपार्टमेंट के बारे में और भी कुछ बातें बताइए जो आम लोगों को पता नहीं है कि अ, आयुर्वेद विज्ञान में होता क्या है?
अब आपको बहुत भारतीय ने बड़ा अच्छा प्रश्न किया।
जी।
पहले तो मैं ये बता दूं कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय 1916 में स्थापित किया गया भारत रत्न पंडित मदन मोहन मालवीय जी द्वारा।
जी, जी।
और मालवीय जी की सोच थी कि integration of science and technology with ancient knowledge.
जी। जी।
तो उन्होंने संस्कृत और धर्म विद्या विभाग खोला 1916 में और माइनिंग एंड मेटलर्जी खोला उसी समय 1917।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
दो ही विभाग खोले उन्होंने, एक टेक्नोलॉजी का, एक अपने संस्कृत।
हुँ, हुँ। अ, धर्म विज्ञान का। जी, जी।
और धर्म विज्ञान में 1919 में आयुर्वेद की एक यूनिट बना दी।
अच्छा।
और 1919 में जब उन्होंने आयुर्वेद पढ़वाने की परिकल्पना की, संस्कृत के एक अध्यापक के साथ एक आयुर्वेद के वैद्य को कलकत्ता से अपॉइंट किया।
जी, जी।
और उसके बाद 1922 में रेगुलर शिक्षा आयुर्वेदाचार्य की डिग्री दी गई।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और उस शिक्षा के तहत उन्होंने मॉडर्न मेडिसिन के डॉक्टरों को अपॉइंट किया। ठाकुर बलवंत सिंह को बुलाया बॉटनी के प्रोफेसर को कि द्रव्यगुण गार्डन बनाओ, घाणेकर जी को बुलाया पूना से, आके इन आयुर्वेद के लोगों को एलोपैथी और साइंस भी पढ़ाओ।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ये कंसेप्ट था महामना मालवीय का।
जी, जी। जी, जी।
और आपको बताया फिर जब आयुर्वेद संकाय बना तो मेडिसिनल केमिस्ट्री विभाग की अलग से स्थापना की, जिसका मैं प्रोफेसर हूँ, I am PhD in biochemistry.
जी, जी, जी।
और मैं ये क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि आयुर्वेद का विकास बिना विज्ञान के नहीं हो सकता है, इसलिए एक अलग विभाग आयुर्वेद संकाय में स्थापित किया।
जी। हुँ, हुँ।
और उसका काम क्या था कि आयुर्वेद की नई दवाइयों को विकास करना और जो दवाइयां दी जा रही हैं उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को समझना।
हुँ, हुँ। जी।
यहीं से, यही हमारे फादर थे doctor S N Tripathi, Surendra Narayan Tripathi, वो भी संकाय प्रमुख थे सन सत्तासी में, और उन्होंने बहुत काम किया आयुर्वेद का।
जी, जी। जी।
और वैज्ञानिकीकरण यहाँ के एन उडुप्पा साहब जो थे उनके टीचर, जो इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस के जनक थे, इन लोगों ने एनिमल एक्सपेरिमेंट शुरू किया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
आयुर्वेद के कंसेप्ट्स को लेके एनिमल पे एक्सपेरिमेंट करना पूरे इंडिया में पहली बार विश्वविद्यालय में शुरू हुआ।
जी, जी।
और इन्होंने एस एन त्रिपाठी जी ने ही पहली बार कहा कि गुगुलू जो है, कामीफोरा मुकुल, गुगुल, ये हाइपोलिपिडेमिक है, लेकिन ये काम कैसे करता है, जहां थायराइड ग्लैंड होती है इसके को बढ़ा के काम करता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। जी।
सन तिरसठ में कहा। और इन्हीं की पहली विद्यार्थी थी जो एमबीबीएस करके एमडी आयुर्वेद की, जीवी सत्यवती, जो डायरेक्टर जनरल आईसीएमआर होकर रिटायर हुई है।
हुँ, हुँ।
तो हम लोग तो उस संस्था को बिलोंग करते हैं जहां की हर चीज को वैज्ञानिक कसौटी पे कसना है।
जी।
और एक बात और आपको भारती जी बता दें, ये जो तीनों विभाग हमने बनाए हैं जिसमें शिक्षा दी जाएगी, हम लोग फिजियोलॉजिकल पैरामीटर्स और बायोकेमिकल पैरामीटर्स पे इन मन के रोगों की जो चिकित्सा करेंगे उसका आकलन करेंगे और इस पे शोध होगा।
हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ। जी, जी।
मान लीजिए
मतलब वो स्टडी भी है, सिर्फ़ सिर्फ़ मतलब वो एक स्टडी भी case study, case to case study भी चलेगी और शिक्षा जो अ, दी जा रही है।
ये तो आपको ये तो आपको पहले ही बताया ना कि तीन उद्देश्य है, शोध, research, teaching and hospital services.
जी, जी, जी। hmm, hmm. Okay.
तो जो ये तीनों एक दूसरे से लिंक्ड है।
जी, जी, जी।
आपको सुपर स्पेशलिटी के रूप में हम छह महीना ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो आप चिकित्सा जब करेंगे तो जो चिकित्सा का प्रभाव होगा उसकी हम स्टडी करेंगे एज ए बायोकेमिस्ट।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
अब देखिए हमारे यहाँ क्या कहते हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम।
हुँ, हुँ।
दोनों सिस्टम्स में इम्बैलेंस से रोग होता है। उसको भी हम लोग इंगला पिंगला नाड़ी कह दिए थे योग वाले।
हुँ, हुँ। जी।
तो मॉडर्न में सिंपैथिक पैरासिम्पैथिक कह दिया।
जी, जी। हुँ, हुँ।
लेकिन कोई भी फिजियोलॉजिकल चेंज होगा तो उसका प्रभाव आपके बॉडी पे आएगा, फिजियोलॉजी में चेंज होगा, बायोकेमिस्ट्री में चेंज होगा।
हुँ, हुँ। जी।
तो हम अगर किसी आदमी की चिकित्सा करेंगे, सोलह प्रकार के रोग जो मन के बताए हैं, और हम लोग जो चिकित्सा की विधि आयुर्वेद में लिखी गई है, औषधि के साथ और भी चीजें हमारे यहाँ हैं, मंत्र है और उसके बाद मणि है, जो भी लिखा हुआ है वेद में, हम लोग वन बाई वन ग्रुप बना के साइंटिफिक जो प्रोटोकॉल डेवलप करेंगे, क्वेश्चनेयर बनाएँगे, उसे टेस्ट करेंगे, साल दो साल तीन साल में हम लोग को रिजल्ट आएगा।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ये थोड़ी है कि आज हम खोल रहे हैं कल हमको रिजल्ट आ जाएगा।
हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
वैज्ञानिक कसौटी पे कसने की एक परंपरा है, एक प्रोटोकॉल है, वो थोड़ी हम कैंसिल कर सकते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
We will follow exactly same protocol.
हुँ, वही मतलब अ, लोगों में यही इ- इसी तरह की भ्रांतियाँ होती है कि आयुर्वेद है, इसमें जड़ी-बूटी है और मतलब उन लिमिटेड नॉलेज जो है आयुर्वेद को लेके, तो ऐसे जैसे आपने कहा अभी कि अगर मंत्र और मणि से भी है, तो हम हम कोशिश करेंगे कि हम स्टडी करेंगे कि क्या ऐसा संभव है या जैसे आपने एस्ट्रोलॉजी की बात की, तो लोगों में य- ये बात जाननी चाहिए, ये बहुत स्पष्ट रूप से जाननी चाहिए कि आयुर्वेद विज्ञान है और विज्ञान भी जैसे एम्पिरिकल स्टडीज़ होती हैं, जिसको वेस्ट भी मानता है, हर जगह माना जाता है, उन्हीं मान्यताओं पे, उन्हीं कसौटियों पे हम कसेंगे और उसके लिए हमें केस स्टडी चाहिए, उसके लिए लोग चाहिए और वो हम करने के लिए तैयार हैं।
बस बस बस, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया भारती जी, मैं एक एग्जाम्पल दे दूँगा आपको।
जी, जी।
पिछले चार वर्षों से जो नोबेल प्राइज मिल रहे हैं सब आयुर्वेद के कॉन्सेप्ट पे मिल रहा है।
जी, जी। अच्छा।
2014 में जो नोबेल प्राइज मिला लेडी को कि जो जो आर्टिमिसिया एनुआ, आर्टिमिसिन जो जिससे निकलता है, मलेरिया की एकमात्र दवा है, और वो कहा कि आर्टिमिसिया एनुआ का जो एक्सट्रैक्ट है वो रेजिस्टेंट मलेरिया को भी मार रहा है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
मतलब अब अभी तक लोग कहते थे कि एक्टिव प्रिंसिपल निकालो प्लांट का, वो ज्यादा काम करेगा।
अच्छा। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
सत्तर परसेंट एलोपैथी दवाएँ आयुर्वेदिक औषधियों से निकली हैं, उसको हम लोग प्यूरिफाई करते हैं, फिर फैक्ट्री में सिंथेसाइज करते हैं, तो एलोपैथी हो जाता है।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
और जब हम काढ़ा पीते हैं तो आयुर्वेद रहता है।
हुँ। आयुर्वेद हो जाता है। जी, जी।
लेकिन उस लेडी ने, चाइनीज लेडी ने कहा कि नहीं, जो काढ़ा है वो ज्यादा इफेक्टिव है in comparison to pure compound.
hmm, hmm.
Nobel prize मिला।
hmm, hmm, hmm. हुँ।
फिर उसके बाद जो नोबेल प्राइज मिला वो मिला कि वो व्रत करने पे ऑटोफेजी, कोशिकाओं में ऑटोफेजी एक परंपरा होती है जब अपनी ही कोशिका अपने ही छोटे छोटे प्रोटीन्स को खाने लगती है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जब खाना आप नहीं देंगे किसी को तो आपके शरीर में जो डिपॉजिट है फैट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वही सब खा के आप जिंदा रहेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जैसे आप व्रत करते हैं, अनशन करते हैं, दस दिन नहीं खाना पानी खाते हैं, कैसे जीते हैं?
जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
वो एक प्रोसेस है, उसको ऑटोफेजी कहते हैं, अपने आप को खाओ।
जी।
और ये बहुत ज़रूरी है सौ साल जीने के लिए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
मेरे यहाँ धर्मों में कितना व्रत का वर्णन है।
हुँ, हुँ।
आप तो इसको पहले सुपरस्टिशन कह देते थे।
जी, जी।
आ, आप खाते ही जा रहे हैं हमारे यहाँ एकादशी का व्रत तो मैंडेटरी था।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब वो ऑटोफेजी का नोबेल प्राइज मिला। फिर पिछले बार क्या मिला कि जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स ऑटो जो कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए इम्यूनिटी डेवलप करने की बात होने हमारे यहाँ पहले से ये परंपरा है कि इन्फेक्शन को मत मारो, बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाओ, जिससे इन्फेक्शन हो ही ना, बैक्टीरिया आई ना, और आप खाली वैक्सीनेशन करते जा रहे थे।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। वही ना। जी, जी।
अरे शरीर में वैक्स जो एंटीबॉडी बन रहा है उसकी शक्ति भी तो बढ़ाओ।
हुँ, हुँ।
उसी लिए रसायन चिकित्सा है हमारे यहाँ, जो नया एक कोर्स बताया रसायन विज्ञान।
जी, जी। जी, जी। हुँ। जी, जी।
आपके व्याधि क्षमत्व को बढ़ाने की कैपेसिटी हम आपको डेवलप करते हैं।
जी, जी। जी, जी।
नोबेल प्राइज मिला, और जो पिछले साल नोबेल प्राइज मिला वो क्या मिला?
हुँ, हुँ।
वो मिला कि रात में सोना, जो हम लोग सोते हैं, आयुर्वेद में तीन पिलर्स हैं, आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य। तीनों से आदमी स्वस्थ रह सकता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
एक में भी गड़बड़ी करेंगे तो आप रोगी हो जाएँगे।
हुँ, हुँ।
निद्रा जो है कितना इंपॉर्टेंट है। तो हमने ये कहा कि जो आहार, निद्रा, ब्रह्मचर्य कहा है, जो पिछला नोबेल प्राइज मिला 2018 वाला, उसमें ये कहा कि जो पीनियल ग्लैंड है वो सर्केडियन रिदम साइकिल जो होती है, सूर्य का जो साइकिल है, सनराइज और सनसेट, उसी के हिसाब से आपके बॉडी की भी साइकिल होती है।
जी, जी। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
If you are compromising your cycle against the natural cycle, you will get into a disease.
hmm, hmm. hmm.
तो आपको सिंक्रोनाइज करना है, एंटी नहीं जाना है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
फिर नोबेल प्राइज मिला।
हुँ, हुँ।
आप देखिए हमारा कि हमारा आयुर्वेद कितना इंपॉर्टेंट था।
हुँ, हुँ।
एक बात और बताना चाहेंगे, Ayurveda is not only the medicine, it is the medicine, procedure and pathya apathya, Way of life.
hmm, hmm. ji.
क्या करें, क्या ना करें, क्या खाएँ, क्या ना खाएँ, कब खाएँ।
क्या जी, जी, जी।
मेरे यहाँ ये कहा गया है कि पांच घंटे का गैप रखो दो खाने में।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अभी आप घर से खाना खा के आए और ऑफिस में बैठे स्टूडियो में, फिर काफी बिस्कुट पी लिया, फिर पी लिया, दिन भर आप पीते रहेंगे तो रोग नहीं होगा।
फिर जी, जी। जी।
ये आयुर्वेद में लिखा है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो हमारे यहाँ क्या किया कि आयुर्वेद की दवा जड़ी बूटी जड़ी बूटी कह के इसको एलोपैथी से कंपेयर कर दिया।
जी, जी। हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
Holistic approach of Ayurvedic treatment जो है उसमें तीनों को देखना है, पथ्य अपथ्य, औषधि और आहार।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी।
आहार सबसे बड़ी औषधि तो आहार है आपकी।
हुँ, हुँ।
आप क्या खा रहे हैं और कब खा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि और, और कितना खा रहे हैं, ये भी
हुँ। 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 आपने अभी वही इम्यूनिटी बढ़ाने की बात की तो मुझे याद आया कि मुझे एक रोग था सर बचपन से ही।
हल्की भी ठंड लगती थी तो पित्ती बोलते हैं हमारे इधर, जैसे दवाई रिएक्शन करता है पूरे बॉडी जी, पूरे बॉडी पे हो जाता था और मतलब मैं नहा नहीं पाता था, मैं कुछ भी नहीं कर पाता था ठंड में।
हाँ हाँ रैशेस पड़ जाते हाँ बिल्कुल।
और इस पे क्या करते हैं डॉक्टर एविल खिला देते थे, रिएक्शन हो गया एविल खा, उससे कुछ नहीं हुआ।
हाँ हाँ।
10 साल 15 साल पहले ऐसे ही कोई आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर थे, उन्होंने मुझे बताया कि खाली पेट में 7 दिनों तक नीम का कोपल 7 पत्ता, काली मिर्च जो मरीच हम लोग बोलते हैं उसको उसको पानी के साथ पी लो, पित्त का लेवल तुम्हारा बढ़ गया वो घट जाएगा नॉर्मल।
और हल्दी।
और उसके बाद से सर मैं माइनस ट्वेंटी डिग्री तक के टेम्परेचर में गया हूँ, मुझे कभी कोई दिक्कत नहीं हुई इसको लेके।
अब आपको भारती जी बताएँ, अब हम लोग का क्या काम है एज ए बायोकेमिस्ट।
जी, जी।
आपने काली मिर्च और नीम की पत्ती खा ली और स्वस्थ हो गए, और ये मॉडर्न वाले इसको मानेंगे नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये बताते हैं कि कैसे पित्त कम हुआ।
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी।
जो जो जलपुत्ती पड़ती थी आपको, हिस्टामिन नामक एक मॉलिक्यूल निकलने लगता है, केमिकल मास्ट सेल से, मास्ट सेल होता है ब्लड में, जैसे आरबीसी डब्ल्यूबीसी ये सब होते हैं ना, मास्ट सेल होते हैं।
हुँ, हुँ। अच्छा। अच्छा। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, अच्छा।
तो मास्ट सेल को ब्रेक करने से हिस्टामिन निकलता है और एलर्जन जो है उसी को तोड़ता है।
जी, जी।
तो हम लोग मास्ट सेल को ही स्ट्रांग कर देते हैं कि टूटने ना पावे।
अच्छा। हुँ, अच्छा।
तो अब एलर्जन आया तो मास्ट सेल रुक गया, तो उसको कहते हैं मास्ट सेल स्टेबलाइजर। तो हमने जैसे हम लोग के यहाँ हम, हमारी मिसेज भी साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर प्रतिभा त्रिपाठी।
जी, जी, जी।
हमारा बेटा कार्डियोलॉजिस्ट है, डीएम इन कार्डियोलॉजी, BHU में असिस्टेंट प्रोफेसर है।
अच्छा, अच्छा।
तो और मिसेज ने हमारे जो रिसर्च किया 79-80 में, उन्होंने एल्बीजिया लेबेक पे काम किया, शिरीष का नाम सुनेंगे आप।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो जो शिरीष की छाल है जिसकी दवा बनती है शीर्षादि कसाय, wonderful medicine for the cough and cold.
जी, जी।
तो शिरीष का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इन्होंने ही पहले कहा कि this is a mast cell stabiliser.
हुँ, हुँ, हुँ।
Paper छापा हम लोग साइंटिफिक जर्नल में।
हुँ, हुँ।
कहने मतलब यह है कि हर चीज के पीछे विज्ञान है और विज्ञान को हम लोग पकड़े रहते हैं, समय लगता है।
जी, जी। हुँ, हुँ।
खाली आप हवा में कोई बात उड़ा देंगे, जैसे हमने आपको कहा कि व्रत, व्रत के पीछे विज्ञान, सोने के पीछे विज्ञान, दवा जो आप कच्ची हल्दी खा रहे हैं और नीम का कोपल खा रहे हैं, इसके पीछे विज्ञान, टाइम टाइम लगता है और करते हैं हम लोग।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी, जी। जी।
खाली दिक्कत यही आ गई कि हम लोग की चीजें छप नहीं पाई जल्दी, हम लोग को समय लगा, पैसे का अभाव था।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अब तो पैसा भी हो गया, इंस्ट्रूमेंट भी हो गया है। पहले जमाने में हमने 79 में पीएचडी ज्वाइन किया, तो उस जमाने में सब लोग कहते थे ये चूरन चटनी है आयुर्वेद।
जी, जी। जी, जी।
आज पूरा विश्व आयुर्वेद की तरफ दौड़ रहा है।
जी, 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 जी। जी।
तो हम तो 40 साल से आयुर्वेद की सेवा कर रहे हैं एज ए बायोकेमिस्ट।
तो हमसे अधिक कौन जानेगा?
हुँ, हुँ। हाँ, वही मतलब आयुर्वेद और बायोकेमिस्ट मतलब बायोकेमिस्ट लोग सुनेंगे और बोल देंगे ये तो एलोपैथी हो गया, इसमें तो टैबलेट बनाना होता होगा और इस तरह की बातें होंगी।
हाँ, कभी आए ही नहीं।
और जब
बायोकेमिस्ट किसी ने उस 79 में हम लोग मॉलिक्यूलर बायोलॉजी डीएनए आरएनए करते कि आयुर्वेद में आते।
जी, जी।
लेकिन because of the persuasion of my father late professor S N Tripathi उन्होंने एक, एक बात कही थी कि बेटा आयुर्वेद जो है बहुत बड़ा विज्ञान है और सबसे best laboratory of the world जब तक नहीं लगेगी आयुर्वेद प्रूफ नहीं हो सकता है।
जी, जी, जी। ji, ji. जी, जी। हुँ। हुँ।
और आज यही हो रहा है, पूरे विश्व के लोग आयुर्वेद के सिद्धांतों पे काम कर रहे हैं और नोबेल प्राइज मिला है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। जी, जी, जी।
आज की कही हुई बात एकदम सत्य हो रही है।
जी, जी, जी।
और इंडिया को भी उसी तरह से बढ़ना पड़ेगा। और हमारे ये जो तथाकथित ये जो विद्वान हैं, जो घोस्ट घोस्ट कर रहे हैं, इनको सोचना पड़ेगा कि आयुर्वेद एक विज्ञान है।
हुँ। जी, जी, जी।
अगर अगर भारतीय जी विज्ञान न होता तो हज़ार साल से कैसे सस्टेन करता?
हुँ, हुँ, हुँ। कैसे सर्वाइव कैसे करते जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
मर गया होता अब तक।
जी, जी, जी।
जैसे हमारा धर्म सस्टेन है, वैसे आयुर्वेद विज्ञान है और इसका लाभ हो रहा है, लोगों को लाभ हो रहा है।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
अब आपको बताएँ, हमारे यहाँ एक अष्टांग आयुर्वेद को बताया अपने नाम ने, अष्टांग योग अष्टांग योग भी है।
अष्टांग, जी, जी, जी।
हम मैं स्वामी रामदेव जी को धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने योग को विश्व स्तर पर बढ़ा दिया और माननीय मोदी जी ने आयुर्वेदा दिवस मनवा दिया।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी। जी, जी।
लेकिन लेकिन रामदेव जी ने खाली आसन प्राणायाम को ही योगा कर दिया।
हुँ, हुँ, हुँ।
आसन प्राणायाम, जबकि आपको बता दें, यम नियम, आसन प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण ध्यान समाधि।
हुँ।
तो जो चार है लास्ट वाले, वो तो मेडिटेशन से संबंधित हैं।
जी। हुँ, हुँ, हुँ।
प्रत्याहार मतलब क्या करें क्या ना करें, असत्य न बोलें, ये सब है। और धारण ध्यान समाधि, और आसन और प्राणायाम फ़िज़िकल हो गया।
हुँ, हुँ।
और यम नियम क्या है?
हुँ, हुँ। हुँ।
यम नियम क्या है? इसको किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। पहली बार मैंने ये 2018 जनवरी में एक नया पोस्टर बनाया और मैंने ये कहा कि बिना यम नियम को फॉलो किए योग का पूरा लाभ नहीं मिल सकता है।
हुँ, हुँ।
और आपको बता दें, हमने सौ सौ क्वेश्चन का क्वेश्चनेयर बनाया। इन छात्रों में टेस्ट कर रहे हैं हम।
हुँ, हुँ।
हम ये करते हैं कि भाई किसी से आप पूछेंगे झूठ बोलते हो, बोलेगा नहीं, हम तो सच बोलते हैं।
<laughs> जी, जी।
अब किसी को अगर आप यम नियम है क्या कि झूठ मत बोलो, चोरी मत करो, पाप मत करो, जब किसी से क्वेश्चन पूछेंगे पाँचों तो तो नहीं कर देगा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो हमने कहा लाइट डिटेक्टर प्रोफार्मा बनाओ, साइकोलॉजी के साथ मिलके एक प्रोफार्मा बनाया और उस सब बच्चों को हम बंटवा के उनका टेस्ट कर रहे हैं।
जी, जी, जी। हुँ। जी, जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सिक्सटी परसेंट जो नंबर पाएगा उसको हम मानेंगे कि यम नियम फॉलो कर रहा है।
हुँ।
अब उसके पेट में जो बैक्टीरिया है, जो माइक्रोबायोम आजकल कहते हैं, कहते हैं कि हर रोग का कारण आपके पेट की बैक्टीरिया का पैटर्न है।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
हमने कहा कि what is the effect of yama and niyama on your micro.
हुँ, हुँ, हुँ। On that. Hmm, hmm.
बहुत महँगा एक्सपेरिमेंट है और डीएसटी में प्रोजेक्ट लिखा था, उसने पैसा हमको नहीं दिया।
हुँ, हुँ।
समझ ही नहीं आया department of science and technology को यम नियम का प्रभाव बैक्टीरिया पे क्यों देख रहा है ये वैज्ञानिक।
जी, जी। क्यों? स सही बात।
तो जब ऐसा ही देश का हमारे रहेंगे तो कहाँ से विज्ञान बढ़ेगा?
हाँ।
यम नियम का प्रभाव हमने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, एक आदमी के जो टट्टी की जांच कर रहे हैं स्टूल की, कि किस प्रकार की बैक्टीरिया है, जो यम नियम फॉलो कर रहा है उसके टट्टी में कैसा बैक्टीरिया है, और जो यम नियम फॉलो नहीं कर रहा है उसके में कैसी बैक्टीरिया, ये अध्ययन होना चाहिए कि नहीं आप बताइए?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 जी, जी, जी।
तो यम नियम का वैज्ञानिकीकरण करना होगा तो जांच तो करनी पड़ेगी, और इसमें डीएसटी को फंड करना चाहिए था हमको, लेकिन अब दुर्भाग्य है इस देश का कि फंड नहीं किया।
हुँ, हुँ।
अब हम बताइए, हम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, हम कहाँ से एक प्रयोग में साढ़े नौ हजार रुपया लग रहा है, और, और विज्ञान के दृष्टि से कम से कम तीन सौ आदमी की जांच करनी पड़ेगी,
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तब जाके कितना रुपया लगेगा? बावन लाख रुपया लगेगा हमारा। लेकिन अब आप करोड़ों रुपया खर्च कर दे रहे हैं, लेकिन यम नियम का प्रभाव बैक्टीरिया पे देख आपको नहीं समझ में आएगा।
ये सकता है, हाँ। हुँ, हुँ।
तो एलोपैथी की नकल और मॉडर्न की, अरे अमेरिका की नकल करते करते तो देश बर्बाद हो गया।
हुँ, हुँ, हुँ।
दिल की बात कह रहे हैं आपको भारती जी, हो सकता है लोगों को खराब लगे, लेकिन सत्य यही है कि हमारी क्या है।
जी, जी। ना, नहीं, ये नहीं, लोगों को खराब नहीं सर मतलब य ये ये तो बहुत बड़ा सत्य है कि सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने कभी भी स्वास्थ्य और शिक्षा पे उतना बजटरी एलोकेशन नहीं किया है, ख़ास करके शोध में हमारे देश में तो है ही नहीं। मतलब पैसे की कमी कह लीजिए देश के पास हो या किसी ने कभी ध्यान ही नहीं दिया मतलब अ, फालतू के यूनिवर्सिटी में फालतू के खर्चे हो रहे हैं, लेकिन आप बता रहे हैं जो बात कि साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, बाद में पता चले कि नहीं ही हो रहा है, लेकिन नकारने के लिए भी तो स्टडी करना ज़रूरी है ना।
करो तो सही, काम तो करिए।
हाँ।
अब आपको एक, एक बात और बता दें भारती जी, एक बात और बता दें आपको, चूंकि आपने बड़ा हमारे दिल को छू दिया है।
हाँ, बिना देखे आप कैसे कह देंगे?
ये जो सीसीआईएम है, central council of Indian medicine, जो आयुर्वेद की शिक्षा को रेगुलेट करती है, इनका भी सुनिए क्या हाल है।
hmm, hmm. हुँ, हुँ। जी, जी।
ये ऐसे ऐसे विभाग बना दिए जिसका कोई वजूद नहीं होना चाहिए।
हुँ, हुँ।
काय चिकित्सा एक विभाग था जो अष्टांग आयुर्वेद का, काय चिकित्सा से इन्होंने एक विभाग बना दिया विकृति विज्ञान,
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
एक विभाग बना दिया पंचकर्म, और काय चिकित्सा कमजोर होता गया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब विकृति विज्ञान का जो प्रोफेसर है वो अल्ट्रा, वो कोई पैथोलॉजी अपनी नहीं, नहीं चला सकता है।
अच्छा।
He is not authorise to open his pathology. तो क्यों अलग किए?
हुँ।
तुम्हारे यहाँ आयुर्वेद में कौन सा विकृति विज्ञान डेवलप हुआ? मॉडर्न की पैथोलॉजी कॉपी करने के लिए तुम नया डिपार्टमेंट क्यों बनाए भाई?
हुँ, हुँ, हुँ।
आयुर्वेद को अष्टांग आयुर्वेद ही रहने दिए होते, और ये जो भूत विद्या है उसको आज के साठ साल पहले से शुरू हुआ होता, जब से हम लोग स्वतंत्र हुए, तो चाइनीज मेडिसिन कितना आगे बढ़ गया है, आयुर्वेद कितना पीछे रह गया, ये सोचने की बात है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
जी, जी।
ये सीसीआईएम जो है मॉडर्न की नकल करने में करने में करने में आयुर्वेद का नाश कर दिया।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, आप जैसे कह रहे हैं कि पहले से शुरू होता क्योंकि अ, जैसे-जैसे समय आगे बढ़ता है सर, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती है और आदमी ऑक्यूपाई होता है, तो अभी का जो लाइफ़स्टाइल डिज़ीज़ जितना है, आप अभी थोड़ी देर पहले बता रहे जैसे स्ट्रेस हो गया, डिप्रेशन हो गया, आदमी मतलब तनाव में रहता है, हमेशा टेंशन में रहता है और उन मानसिक वेदनाओं के कारण उसके फिज़ियोलॉजी पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है।
बहुत दुर्भाग्य।
तो अगर हमने शुरू में ही भूत विद्या भूत विद्या जो है इसी को हमने फ़ॉलो किया होता अपने आयुर्वेदिक मॉडल से, तो हो सकता है कि अभी अभी हम कहने को तो कह रहे हैं कि हमारा 50% अ, पॉपुलेशन जो है वो यंग है, लेकिन उस यंग आदमी पे कितना स्ट्रेस है, कितना वो तनाव में जी रहा है, तो वो नहीं होता।
कितना है? बिल्कुल सही कहा। नहीं होता, बिल्कुल सही कहा।
जी, जी।
तो चलिए, बड़ा अच्छा लगा।
तो
हम लोगों ने आज कई बातें टच की।
जी, जी, जी।
अष्टांग योग को भी टच किया, वो भी अधूरा योग हमारा फैल रहा है। खाली आसन प्राणायाम को लोग योग समझने लगे, यम नियम को भूल गए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
उस पर विज्ञानी डीएसटी ने पैसा तक नहीं खर्च किया।
हुँ, हुँ।
इसके बाद देखिए आपने जो सीसीआईएम है, वो एलोपैथी की नकल कर रहा है, छाया विकिरण की शिक्षा दे रहा है, विकृति विज्ञान बना रहा है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अरे काय चिकित्सा तो अग्नि चिकित्सा, काय चिकित्सा।
हुँ, हुँ।
हमारे यहाँ कहा गया है भारती जी कि अगर पेट की जठराग्नि ठीक हो तो पूरा शरीर ठीक हो सकता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। ठीक हो सकता है। हुँ, हुँ।
जठराग्नि मतलब क्या होता है? डाइजेस्टिव पावर।
पेट जी, जी, जी।
डाइजेस्टिव पावर को तो ठीक किए नहीं, और और हम लोग पता नहीं क्या क्या आगे रिसर्च करने लगे, जबकि डाइजेस्टिव पावर के लिए आहार निद्रा ब्रह्मचर्य का कंसेप्ट आया।
जी, जी, जी।
आहार निद्रा ब्रह्मचर्य के लिए आपको ये जो हमारे जो अष्टांग आयुर्वेद है पूरी उसमें
हुँ। हुँ। तो वही आपका आपका या आयुर्वेद का जो अप्रोच है कि इंटीग्रेशन होना चाहिए चीज़ों में।
हर हर
योग योग हो गया, आयुर्वेद हो गया मतलब जो ट्रीटमेंट की चीज़ें हैं, काउंसलिंग है, इन सारी चीज़ों का इंटीग्रेशन होना चाहिए, जबकि कुछ जगहों पे जिस संस्था का आपने नाम लिया, वहाँ पे तोड़ा जा रहा है, अलग-अलग किया जा रहा है और उसको एक तरह से मॉडर्न में, वेस्ट में जैसे चल रहा है, उसी की कॉपी बना के आगे बढ़ाने की कोशिश हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। अरे भारती जी, अब अब अमेरिका इंटीग्रेट करने लगा है, वहाँ पे वहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ़ इंटीग्रेटिव मेडिसिन खुल रहा है और यहाँ पे काय चिकित्सा को तोड़ के विकृति विज्ञान और पंचकर्म बनाया जा रहा है।
व वही वही बात मैं बोल रहा हूँ। जी। तोड़ के अलग किया जा जी, जी।
अब बताइए आयुर्वेद कहाँ से कहाँ जाएगा?
फिर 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 15 साल बाद सर फिर इंडिया में बनेगा इंटीग्रेशन वाला, 15 साल बाद बनेगा।
हम अपने अपने पॉलिसी मेकर्स को हम क्या कहें, संज्ञाहरण विभाग बना दिया, अलग कर दिया, सब अलग कर दिया।
जी।
हमने कहा कि अमेरिका इंटीग्रेट हो रहा है, हम लोग अलग हो रहे हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
क्यों?
हुँ, हुँ।
क्योंकि हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट बनना है हमको, तो एक डिपार्टमेंट बनाओ, अपनी सत्ता बनाओ।
हाँ, ये अलग पॉलिटिक्स है, ये तो है ही सर।
जैसे स्टेट हमारे अलग होते गए, उसी प्रकार से विज्ञान भी अलग होता जा रहा है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी, जी। सर बहुत-बहुत आभार आपका और आशा है कि दर्शकों का हमारे जो पाठक हैं, एक हम आर्टिकल भी इस पे लिखेंगे।
ताकि इस तरह के मिसकंसेप्शन सिर्फ़ और आपने इतना समय दिया, लगभग 50 मिनट से हम लोग बात कर रहे हैं और आपने पूरी बातें बताई, न सिर्फ़ भूत विद्या पे बल्कि आयुर्वेद एक्चुअली क्या है और इसको चूरन चटनी आप बता रहे थे कि दुनिया जो है इस तरह से देखती है और अभी भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन है। तो हम आशा करेंगे कि अपने स्तर से इन बातों को कैसे और बेहतर तरीके से, ये इंटरव्यू तो हम डालेंगे ही अपने पाठकों के सामने, इस पे आर्टिकल भी लिख के हम और भी क्लैरिटी लोगों तक पहुंचाएँगे।
बस अब बहुत बहुत धन्यवाद आपको, लेकिन एक बात मैं लास्ट में कह दूँ कि जैसे ज़ीरो वाट का बल्ब जलाते हैं तो थोड़ा उसके दूरी में दिखता है, सौ वाट का लगाते हैं तो बड़ा दिखता है।
जी जी। जी। जी जी जी। ज़्यादा जी जी जी।
जब आइंस्टीन जब आइंस्टीन ने E M C square खोजा और न्यूटन ने ग्रेविटेशन खोजा, सुकरात और अपने वो आर्किमिडीज सबको सजा दी गई।
ग्रेविटी जी जी। हम्म हम्म।
जिसने सत्य की बात कही उसको सजा दी गई, उसको लोगों ने पागल कहा, उसको सजा दिया, क्रूसीफाई कर दिया, बाद में लोग माने।
जी जी जी। सजा दी जी जी। जी। हम्म हम्म।
इसलिए आपको मैं यही मैसेज दूँगा कि आयुर्वेद शाश्वत है और हम लोग वैज्ञानिक हैं, अंधविश्वासी नहीं हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जो कह रहे हैं आज नहीं तो कल हो के रहेगा।
नहीं है जी जी जी। हम्म।
अगर आपको बताइए कि इंडिया में 60 परसेंट लोग मंत्र चिकित्सा मंदिर में जाते हैं और अंगूठी पहनते हैं, ज्योतिषी के यहाँ जाते हैं, हवन कराते हैं, अभी साढ़े सात चढ़ जाए तो पूजा करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
आप क्या सोचते हैं इससे इनको कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है?
हम्म हम्म।
तो ये लोग कैसे कर रहे हैं?
हम्म हम्म। जी।
लेकिन इसके पीछे विज्ञान छिपा है जो हम लोग नहीं खोज पाए हैं।
हम्म।
इसलिए आज अंधविश्वास कह रहे हैं ज़ीरो पावर का बल्ब है, कल यही देखिएगा प्रूफ हो जाएगा।
हम्म हम्म। जी जी जी।
हंसने की बात नहीं है, ये जो वेस्ट हंस रहा है हमारे ऊपर, ये गलत है। हमारा सत्य है।
नहीं, वेस्ट पहले हंसता था, अब फॉलो कर रहा है, फिर अभी जिस बात पे हंस रहा है वही बात जब प्रूव हो जाएगी तो फिर से फॉलो करने लगे।
हाँ। कल फिर फॉलो करेगा, कल फिर फॉलो करेगा।
जी जी। जी जी। बहुत बहुत आभार आपका सर, और मैं आपके डिपार्टमेंट का भी बहुत बहुत आभारी हूँ कि आपने समय निकाला और इस तरह के चीज पे आप रिसर्च करने जा रहे हो और इससे समाज का ही भला हो।
शुक्रिया।